So how to setup a new laptop. So ये एक laptop है मेरे पास जो कि एचपी का है। सो इस laptop को मैं स्टार्ट से लेकर एंड तक सेटअप करने वाला हूँ। एंड गाइज ये सिर्फ सेटअप का मतलब स्टार्टिंग में Microsoft Account डालना नहीं, laptop ऑन होने के बाद भी मैं पूरा इसे सेटअप करने वाला हूँ। सो इसका मॉडल नेम है HP 15s G R zero zero one one A U. So इस laptop में राइजन का प्रोसेसर है, eight G B RAM plus one T B H D D. इसका कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली थर्टी नाइन थाउजेंड के अप्रॉक्स है। सो स्पेक से मतलब नहीं है बिकॉज सारे laptop का सेटअप सेम ही होता है। तो सबसे पहले laptop को खोलते हैं। यहाँ पे कुछ यूज़र मैनुअल है। सो laptop को अभी थोड़ा साइड में रखते हैं फिलहाल। चार्जिंग केबल है प्लस एडाप्टर है। सो, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि laptop पे कुछ स्टिकर भी रहता है, तो इस स्टिकर में जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका सीरियल नंबर। तो वैसे ये सीरियल नंबर आपके laptop पे भी लिखा रहता है तो फर्क नहीं पड़ता है, इन्फॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ। ये रहा laptop, सो एंड ये रहा एडाप्टर। तो सबसे पहले ऑन करने से पहले आप लोगों को एडाप्टर को कनेक्ट कर लेना है। वैसे laptop बाय डिफ़ॉल्ट चार्ज आता है थोड़ा बहुत, बट फिर भी हमेशा रिकमेंडेड होता है कि laptop को आप चार्ज में लगाकर ही ऑन करें। सो, अब आते हैं laptop को ऑन करते हैं। सो, जो कि मैं बोल रहा था सीरियल नंबर का, तो सीरियल नंबर यहाँ पीछे साइड पे लिखा रहता है, तो आपने अपने laptop में चेक कर लो, यहाँ पे पीछे में कुछ डिटेल्स लिखा रहता है। सो फर्स्ट टाइम laptop को ऑन करते हैं। तो सबसे पहले मैंने पावर केबल यहाँ पे लगा लिया है, आप देख सकते हो। तो ये रहा मेरा power button and power on. So laptop first time on हो रहा है इसीलिए इतना ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो फर्स्ट टाइम वो काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है, तो आप आराम से बस वेट करो। सो कोर्टाना वैसे चुप नहीं होती, तो आप नीचे में ये जो बटन है आप इसे प्रेस करके इसे बंद कर सकते हो। सो, सबसे पहले ये स्क्रीन आता है जिसमें आपको रीजन सेलेक्ट करना है। तो इसमें आपको इंडिया सेलेक्ट करना है एंड बाय डिफ़ॉल्ट अभी इंडिया पे ही है, तो इंडिया को सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पर येस। देन आपको यहाँ पे कीबोर्ड लेआउट को सेट करना है। सो इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट करना है, देन फिर येस। उसके बाद want to add a second keyboard layout, तो बाद में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप ऐड ऑन कर सकते हो, अभी हमें ज़रूरत नहीं है तो आप यहाँ पे स्किप कर दो। सो, यहाँ पर बोल रहा है let's connect you to a network, तो यहाँ पे आपको अपने वाईफाई से कनेक्ट करना है या अगर आप चाहो तो अपने लैन से भी कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन है आई डोंट हैव इंटरनेट, तो अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तब भी आप इसे लॉगिन कर सकते हो, बट अगर आप इसे प्रेस करोगे तो आप Microsoft Account को लॉगिन नहीं कर सकते हो, फिर आपका लोकल अकाउंट बन जाएगा। तो स्टार्टिंग में डेफिनेटली प्रीफर होता है कि आप Microsoft Account को यूज़ करो, लोकल अकाउंट को ना यूज़ करो। तो बस आपको अपने वाईफाई को सेलेक्ट करना है, फिर कनेक्ट करना है। सो कनेक्ट हो चुका है, नेक्स्ट। सो यहाँ पर आपको लाइसेंस एग्रीमेंट मिलेगा, सो एक्सेप्ट को क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको अपना Microsoft Account को डालना है। तो अगर आपके पास पहले से Microsoft Account है तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हो, या फिर आप एक नया Microsoft Account भी यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। एंड इस laptop के लिए मैं एक नया Microsoft Account बनाने जा रहा हूँ। एंड मेरा सजेशन यही है कि आप नए laptop में एक नया Microsoft Account को क्रिएट कर लो। तो Microsoft Account आप जीमेल का भी क्रिएट कर सकते हो और आप आउटलुक का भी क्रिएट कर सकते हो। सो, अगर आपके पास पहले से कोई ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पर वो उस ईमेल आईडी को डालकर आप Microsoft Account में कन्वर्ट कर सकते हो। या फिर दूसरा ऑप्शन है कि आप एक न्यू ईमेल एड्रेस के लिए आप यहाँ पर क्लिक करो एंड यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आ गया जो कि आउटलुक का अकाउंट रहेगा आप। एंड इसके बाद फिर नेक्स्ट बटन पर प्रेस करो। देन आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है एंड इस चेकबॉक्स को आप चाहो तो ऑन भी रख सकते हो, बंद भी रख सकते हो, बट मुझे टिप्स एंड सजेशंस नहीं चाहिए तो मैं बंद कर देता हूँ। सो, यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर भी डालना है, तो मेरा सजेशन है कि आप फ़ोन नंबर डाल दो, बिकॉज अगर नहीं डालोगे तो फिर कभी पासवर्ड भूल जाने पे प्रॉब्लम हो सकता है, तो दैट्स वाई फ़ोन नंबर डाल दो। सो, अब आपको यहाँ पे एक पिन क्रिएट करना है। तो पिन वो है जो कि आप हर बार जब laptop खोलोगे तो आपको laptop में डालना पड़ेगा। सो पिन क्रिएट करते समय एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर आप ऐसे ही पिन क्रिएट करोगे तो आप सिर्फ न्यूमरिक डाल सकते हो। तो अगर आपको अल्फ़ाबेट भी डालना है और सिंबल भी डालना है तो नीचे एक टिक बॉक्स है जिसे क्लिक कर दो, उसके बाद आपको जो मन है आप वो डाल सकते हो। देन ओके. फिर आपको यहाँ पे कुछ प्राइवेसी सेटिंग्स को सेलेक्ट करना है। तो अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर एक्सेप्ट करके आगे बढ़ सकते हो। अदरवाइज अगर आपको इसमें से कुछ चीज़ों को बंद करना है तो आप बंद भी कर सकते हो, बट मैं इसे ऐसे ही रहने दूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग कुछ कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन मिलता है, तो वैसे इसे सेलेक्ट करना बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप इसे डेफिनेटली स्किप कर सकते हो। बट फिर भी मैं सेलेक्ट कर देता हूँ, तो मुझे बिजनेस पर्पस के लिए चाहिए, क्रिएटिविटी के लिए चाहिए, देन एंटरटेनमेंट के लिए चाहिए, हो गया। फिर accept. Use your phone from your PC, तो नहीं, इस ऑप्शन को अभी मुझे सेलेक्ट नहीं करना है, इसके लिए एक ऐप होता है पीसी के अंदर, तो आप उसको बाद में जाके भी कर सकते हो, तो स्किप फॉर नाउ कर देते हैं। Backup your file with OneDrive, so क्योंकि आपके पास Microsoft Account है तो आप अपने पिक्चर्स एंड ऑल को आप वन ड्राइव पे भी अपलोड कर सकते हो, बट मुझे अपलोड नहीं करना है, मैं सिर्फ इस कंप्यूटर में रखना चाहता हूं, तो that's why only save file to this PC पे मैं क्लिक करने जा रहा हूं। ये पेज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आ रहा है office comes with your device. तो अगर आपके laptop में office life time version already available होगा तो ये पेज आपको देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो new device include Microsoft Office home and student 2019। आप बस गॉट इट कर दो। फिर let Cortana help you things done, तो नहीं, इसको ऑन नहीं करते हैं। एंड मेरा सजेशन भी ये है कि इसको ऑन नहीं करो क्योंकि कॉर्टेना बहुत परेशान करती है, तो दैट्स वाई इसे रहने देते हैं। अब आता है रजिस्टर एंड प्रोटेक्ट, तो ये जो है ये एचपी के लिए स्पेसिफिक है, तो अगर आपके पास किसी और कंपनी का laptop है तो ये पेज नहीं होगा वहाँ पे, वहाँ पे मे बी उस कंपनी का कोई पेज हो सकता है, वैसे कोई कंपलसरी नहीं है, तो आप चाहो तो इसे रजिस्टर कर भी सकते हो, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हो, कोई कंपलसरी नहीं है रजिस्टर करना। बट एचपी सजेस्ट करता है रजिस्टर करना, तो मैं रजिस्टर कर देता हूँ। फिर एक और ऑप्शन आया है आपके ईमेल आईडी से रिलेटेड कि आपको अगर इन्फॉर्मेशन अपने ईमेल आईडी पे चाहिए तो, तो नहीं, मुझे अपने ईमेल आईडी पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए, बहुत दिमाग खराब करता है सारा, तो इसीलिए मैं डायरेक्टली नेक्स्ट क्लिक कर देता हूँ।
सो, यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है don't turn off your PC तो अभी के टाइम बंद मत करना अदरवाइज विंडोज़ क्रैश होने का चांसेस होता है। मतलब कभी भी अपडेट करते टाइम बंद होने पे विंडोज़ क्रैश होने का चांसेस होता है। सो that's why अभी बंद नहीं करना है। laptop ऑन हो चुका है सो इसे हम लोग इनिशियल सेटअप कहते हैं। सो, अब कुछ विंडो यहाँ पर अपने आप ही खुल रहा है क्योंकि अब laptop ऑन हो चुका है तो आपके पास जिस भी कंपनी का है मे बी उस कंपनी का आपका कुछ कुछ सेटअप अपने आप ही ऑन होते रहेगा। तो ये एचपी का है तो इसीलिए ये आ रहा है। तो आपके पास जो भी आए आप उसे बस जो भी आपको सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट करके उसे बंद कर सकते हो। सो laptop ऑन होने के बाद जो सबसे पहला चीज़ आपको करना है कि आप अपने विंडोज़ का लाइसेंस चेक कर लो कि वो Microsoft Account के साथ लिंक हुआ है या नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले आप स्टार्ट में जाओ देन सेटिंग्स में उसके बाद यहाँ पर आपको अपडेट्स एंड सिक्योरिटी में जाना है देन एक्टिवेशन में। तो यहाँ पे लिखा हुआ है Windows is activated with a digital licence link to your Microsoft account. तो आपके Microsoft Account के साथ ये लिंक हो चुका है और अगर ये Microsoft Account के साथ लिंक नहीं रहेगा तो सिर्फ डिजिटल लाइसेंस तक लिखा रहेगा। सो सेकेंड चीज जो आपको करना है, अपने Microsoft Office को एक्टिवेट कर लो अगर आप में अवेलेबल है तो। सो, इसके लिए आप स्टार्ट में जाओ, देन वहां से वर्ड को ढूंढो एंड उसे खोलो। फिर आपको एक यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसमें आपको नेक्स्ट बटन प्रेस करना रहेगा, देन आपको एक्सेप्ट करना रहेगा। सो, यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शंस आएंगे, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको अगर डेटा भेजना है ऑफिस का तो भेज सकते हो, वरना नो कर दो। सो, ये हो गया। तो यहाँ नीचे अकाउंट्स में जाओ, देन आप देखोगे यहाँ पे अभी भी फिक्स मी का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं अभी सीधा फिक्स कर देता हूँ। सो ऑफिस को फर्स्ट टाइम ऑन करते समय यहाँ पे आपको नाम लिखने का ऑप्शन आता है एंड देन आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन अभी देखने को मिल रहा है डाउनलोड पेंडिंग, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको यहाँ पे अपडेट नाउ करना पड़ेगा, तो चलो इसे अपडेट कर देते हैं। सो ये बैकग्राउंड में अपडेट हो रहा है। सो दैट्स इट. सो आपका ऑफिस रजिस्टर हो चुका है। आप यहाँ अकाउंट्स में जाके सब कुछ चेक कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे एज को भी थोड़ा सेटअप करना पड़ेगा बिकॉज फर्स्ट टाइम ओपन हो रहा है। सो, अब हम लोग आते हैं कुछ और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज करने के लिए। तो सबसे पहले अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे सिर्फ रिसाइकिल बिन और एज का ऑप्शन दिख रहा है। तो दिस पीसी कैसे लाना है, पीसी के लिए आप यहाँ पर्सनलाइज में जाओ, आपको थीम्स पे जाना है, देन यहाँ पे डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स का ऑप्शन है, आप इसे क्लिक करोगे, देन यहाँ पे कंप्यूटर को ऑन कर दो एंड अगर आपको और भी कुछ चाहिए user file, control panel, network, तो आप इसे भी ऑन कर सकते हो, बट मुझे सिर्फ दिस पीसी ही चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तो मैं सिर्फ कंप्यूटर को सेलेक्ट करके ओके प्रेस करता हूँ, तो देखो यहाँ पे दिस पीसी आ चुका है। सो प्रॉपर्टीज को चेक करने के लिए आपको दिस पीसी पे राइट क्लिक करना है, देन आपको प्रॉपर्टीज में जाना है। सो, यहाँ पे आपको अपने laptop का पूरा प्रॉपर्टीज देखने को मिलेगा कि आपका laptop का नाम क्या है, प्रोसेसर कौन सा लगा हुआ है, Graphics card, रैम कितना है। सो laptop का नाम अभी देख सकते हो यहाँ पे laptop this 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 लिखा हुआ है, बट इसे रीनेम करने के लिए यहाँ पे रीनेम दिस पीसी का ऑप्शन है, आप इसे सेलेक्ट करो।
देन आपको यहाँ पे नाम लिखना है जिस भी नाम से आप पीसी को रखना चाहते हो। देन नेक्स्ट प्रेस करो एंड यहाँ पे एक रीस्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आप अभी रीस्टार्ट कर दोगे तो अभी चेंज हो जाएगा, बट मैं अभी लेटर कर देता हूँ क्योंकि अभी laptop बहुत बार रीस्टार्ट होने वाला है। सो अब हम लोग सबसे पहले laptop का अपडेट्स चेक कर लेते हैं। तो अपडेट्स को चेक करने के लिए आपको यहाँ स्टार्ट में जाना है, देन आपको सेटिंग्स में जाना है, देन अपडेट्स एंड सिक्योरिटी में जाना है, देन आपको यहाँ पर ढेर सारा अपडेट देखने को मिलेगा। ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं हो रहा है तो लगता है मुझे मैनुअली इसे पहले डाउनलोड प्रेस करना पड़ेगा। सो, बस आपको अपडेट होने देना है एंड इस बीच में laptop आपका बहुत बार रीस्टार्ट हो सकता है या रीस्टार्ट करने के लिए मांगेगा। सो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे रीस्टार्ट नाउ का ऑप्शन आ गया है क्योंकि इसमें से कोई कोई अपडेट जो है वो इंस्टॉल हो चुका होगा, डाउनलोड हो चुका होगा, तो दैट्स वाई रीस्टार्ट का ऑप्शन आ गया। बट पहले मैं वेट कर रहा हूँ ताकि सारा एक साथ डाउनलोड हो जाए, ताकि मैं एक बार में रीस्टार्ट में मेरा काम हो जाए। एंड यस, यहाँ पर आपको एक और भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, features update to Windows 21H1। So ये आपका लेटेस्ट Windows 10 का अपडेट है, बट ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होता है क्योंकि ये वर्जन चेंज हो रहा है, तो इसके लिए आपको मैनुअली डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना पड़ेगा। बट पहले मैं बाकी अपडेट्स को हो जाने देता हूँ, उसके बाद मैं इसे क्लिक करूंगा। तो यहाँ पर जब अपडेट हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो चेंज एक्टिव आवर का एक टाइम है। तो इससे क्या होता है कि इस बीच में आपका laptop ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट नहीं होगा, बिकॉज कभी-कभी ना वो बहुत ज़्यादा इरिटेट कर देता है कि अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो एंड अचानक से laptop रीस्टार्ट हो जाता है। सो दैट्स वाई इसमें आप अपने अकॉर्डिंग टाइम सेट कर सकते हो। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ से आठ बजे मॉर्निंग से लेकर पाँच बजे शाम तक का टाइम सेट है। And yes, one more thing जो कि मैं बता दूं, क्योंकि ये Windows 10 है तो इसमें आपको किसी भी चीज़ के लिए आपको अलग से ड्राइवर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज वो विंडोज़ अपडेट में ऑटोमेटिकली आपका सारा ड्राइवर इंस्टॉल हो जाता है। सो नेक्स्ट चीज़ जो कि हम लोग को चेक करना है वो है antivirus. तो antivirus को रजिस्टर करना है, तो ये उनके लिए जिनके laptop में फ्री antivirus मिला है। जैसे कोई कोई laptop में आपको 15 मंथ, 30 मंथ इस तरह से आपको antivirus भी मिलता है। तो मैं मैकेफी को खोलता हूँ, तो सबसे पहले स्टार्ट में जाके मैकेफी सर्च कर लेते हैं। सो ये रहा मेरा McAfee personal security. Welcome to McAfee trial. ये देख सकते हो यहाँ पे ट्रायल इन थर्टी डेज लिखा हुआ है, तो जिनके पास ओरिजिनल होगा उनका डायरेक्टली यहाँ से रजिस्टर हो जाएगा। तो इस तरह से आप antivirus को रजिस्टर कर सकते हो। सो नेक्स्ट आता है Graphics card. तो अगर आपके पास Graphics card नहीं है तो आपका इंटरनल ग्राफिक्स होगा। जैसे कि इंटेल के केस में इंटेल का अपना होता है एंड यहाँ पे एएमडी के केस में भी उसका अपना होता है। तो मैं रेडॉन के ग्राफिक्स के सेटअप में जाता हूँ। सो रेडॉन के सेटअप के अंदर यहाँ पे आपको सेटअप करने का ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा अपने Graphics card को। ये इंटेल में भी करना पड़ेगा आप, एंड अगर आपके पास एनवीडिया का ग्राफिक्स है तो एनवीडिया में भी करना पड़ेगा। सो नेक्स्ट आता है आपका विंडोज का अपना कुछ सिक्योरिटी। तो आप स्टार्ट में जाओ, सेटिंग्स में जाओ एंड यहाँ पे अकाउंट्स में जाओ। तो अकाउंट्स में आपका ऑलरेडी Microsoft Account तो यहाँ पे लॉगिन होगा, बट यहाँ पे आपको नीचे साइन इन ऑप्शन में जाना है। तो स्टार्टिंग में आपको याद होगा हमने पिन डाला था। सो उस पिन का नाम होता है विंडोज़ हेलो पिन। तो ये मेरा ऑलरेडी सेट किया हुआ है तो मुझे इसे सेट नहीं करना है। बट अगर आपके laptop में फिंगरप्रिंट सेंसर अवेलेबल है तो आपको यहाँ पे हेलो फिंगरप्रिंट वाले को सेटअप करना है, जिसमें आपको फिंगरप्रिंट दो तीन बार टैप करना होगा तो आप उससे सेटअप कर सकते हो फिंगरप्रिंट को। एंड उसके बाद ऑन करते टाइम आपको बस फिंगरप्रिंट देना है एंड आपका laptop ऑन हो जाएगा। सो नेक्स्ट चीज जो आता है वो है Hard Disk partition. अगर आप अपने दिस पीसी को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे एक सिंगल ड्राइव देखने को मिलेगा। तो ये दो केस में देखने को मिलता है कि अगर आपके laptop में सिर्फ एसएसडी है या सिर्फ एचडीडी है। अगर आपके laptop में एसएसडी प्लस एचडीडी है देन आपको दो ड्राइव देखने को मिलेगा। बट ड्राइव का पार्टीशन हमेशा करके रखना चाहिए, सी ड्राइव में इंपॉर्टेंट फाइल्स को नहीं रखना चाहिए, अदरवाइज कभी अगर विंडोज करप्ट हो गया तो आपको फाइल रिट्रीव करने में प्रॉब्लम हो सकता है। वैसे ऐसा नहीं है कि फाइल रिट्रीव करने का तरीका नहीं है, बट डेफिनेटली वो ईजी मेथड नहीं है। तो इट्स बेटर कि आप हमेशा स्टार्टिंग से ही अपने डिस्क का पार्टीशन करके रखो। तो पार्टीशन करने के लिए आपको यहाँ स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है, देन आपको डिस्क मैनेजमेंट में जाना है, फिर आपका ये ऑप्शन खुल जाएगा। फिर आप यहाँ पे बीच में देखोगे सी ड्राइव अवेलेबल है जो कि मेरा 930 जीबी का है। तो ये एक एचडीडी है। तो आपको अपने सी ड्राइव को, जिसका कि आपको पार्टीशन करना है, उस ड्राइव को आपको राइट क्लिक करना है, देन आपको श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करना है। एंड यस, इस दोनों को मत टच करना बिकॉज ये विंडोज का अपना पार्टीशन है या रिकवरी पार्टीशन है, तो इसको छेड़छाड़ करने पे आपका विंडोज में प्रॉब्लम हो सकता है। सो दैट्स वाई आपको सिर्फ सी ड्राइव को सेलेक्ट करना है, देन आपको यहाँ पे श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करना है। तो ये कुछ टाइम लेगा एनालाइज करने के लिए। एनालाइज करने के बाद यहाँ पे आपको सारा एमबी में आपका फाइल्स दिखा रहा है कि आप कितना श्रिंक कर सकते हो, आपको कितना श्रिंक करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे टोटल साइज लिखा हुआ है, देन आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप कितना श्रिंक कर सकते हो, फिर उसके बाद लिखा हुआ है कि आपको कितना श्रिंक करना है। सो, मुझे 930 जीबी में से मुझे 700 जीबी को श्रिंक करना है, बिकॉज मैं चाहता हूं कि मेरा सी ड्राइव अप्रोक्सीमेटली 230 जीबी के आसपास रहे। तो मैं यहाँ पे बस अपना डेटा को सेलेक्ट कर लिया एंड देन मुझे श्रिंक प्रेस कर देना है। सो, अब मेरा सी ड्राइव आप देख सकते हो 243 जीबी का हो चुका है एंड बाकी मेरा 687 जीबी श्रिंक हो चुका है। तो इस 687 जीबी को मुझे एक ड्राइव में क्रिएट करना है। अगर अभी आप अपना दिस पीसी खोलोगे तो आपको अभी भी सिंगल ड्राइव का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अभी तक ये ड्राइव क्रिएट नहीं हुआ है। तो ड्राइव को क्रिएट करने के लिए इस अनअलोकेटेड प्लेस को आपको राइट क्लिक करना है, देन आपको न्यू सिंपल वॉल्यूम में जाना है, देन आपको नेक्स्ट क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा कि आप कितना जीबी का ड्राइव क्रिएट करना चाहते हो। सो, अभी मैंने अप्रोक्सीमेटली 690 जीबी को श्रिंक किया था, तो मुझे इसमें दो ड्राइव क्रिएट करना है। बट अगर आपको सिर्फ एक ड्राइव क्रिएट करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे नेक्स्ट बटन को प्रेस कर दो, आपका सिंगल ड्राइव क्रिएट होगा।
बट क्योंकि मुझे दो ड्राइव क्रिएट करना है तो दैट्स वाई मैं इस टोटल 690 जीबी को यूज नहीं करूंगा। सो मैं यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 300 जीबी का एक ड्राइव बनाऊंगा एंड 400 जीबी का दूसरा ड्राइव बनाऊंगा। तो पहले मैंने थ्री को सेलेक्ट कर लिया है, देन मैं नेक्स्ट प्रेस करूंगा। मैं अभी बाय डिफॉल्ट डी छोड़ देता हूं। देन आपको यहाँ पे ड्राइव का नाम सेलेक्ट करना है, तो अगर आप इसमें कुछ भी नाम लिखना चाहते हो तो आप इसका नाम चेंज कर सकते हो। देन आपको नेक्स्ट प्रेस करना है, फिर आपको फिनिश कर देना है। सो दैट्स इट, ये अब फॉर्मेट हो रहा है एंड ये एक नया ड्राइव में क्रिएट हो चुका है। तो अगर आप दिस पीसी में देखोगे तो ये देखो डी ड्राइव क्रिएट हो चुका है, बट मुझे यहाँ पे सिर्फ तीसरा ड्राइव क्रिएट करना है। तो बस मुझे राइट क्लिक करना है, न्यू सिंपल वॉल्यूम, एंड बाकी प्रोसीजर बिल्कुल सेम पहले की तरह। सो नेक्स्ट जो कि आपको करना है वो है अपने Taskbar को सेटअप करना है एंड अपने स्टार्ट को सेटअप करना है। सो Taskbar मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग बिल्कुल भी नहीं करते हैं, जो चीज़ पहले से अवेलेबल होता है उसे वे वैसे ही छोड़ देते हैं। आपको ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं है यार, अपने अकॉर्डिंग उसे कस्टमाइज कर लो। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर नहीं चाहिए तो मैं इसे बस राइट क्लिक करूँगा, देन यहाँ से अनपिन कर दूंगा। मुझे ये मेल भी नहीं चाहिए तो मैं इसे भी हटा दूंगा। यहाँ पे जो सर्च बार है, अगर आप चाहो तो इसे सिर्फ एक बटन में कन्वर्ट कर सकते हो, तो आप इस Taskbar पे बस राइट क्लिक करो, फिर यहाँ पे आपको शो कॉर्टेना बटन है, आप इसे बंद करना चाहो तो आप कॉर्टेना बटन को बंद कर सकते हो, मैं बंद ही रखता हूँ, बिल्कुल बकवास चीज़ है। देन आप अगर सर्च में जाओगे तो यहाँ पे शो सर्च बॉक्स है, अगर आप यहाँ पे शो सर्च आइकन पे क्लिक कर दोगे तो आपका बॉक्स चेंज हो जाएगा, यहाँ पे सिर्फ एक आइकन बच जाएगा। अगर आप यहाँ पे राइट क्लिक करके पर्सनलाइज में जाओगे तो फिर यहाँ पे नीचे में आपको Taskbar का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे कुछ कुछ सेटिंग्स अवेलेबल है जिसको कि अगर आप चेंज करना चाहो कर सकते हो। जैसे ये जो बॉटम है, अगर मैं चाहूँ तो इस Taskbar को राइट साइड पे डाल सकता हूँ, मैं लेफ्ट साइड पे, टॉप पे, मैं जहाँ चाहूँ मैं वहाँ डाल सकता हूँ। सो नेक्स्ट चीज़ जो आता है वो है आपका यहाँ पे जो साइड में आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, जो बटन्स है, इन सारे बटन्स को आप हटा भी सकते हो। तो जैसे मुझे इतने सारे बटन्स को यहाँ देखना बिल्कुल पसंद नहीं है तो मैं इन सारे बटन्स को मैं अंदर डाल दूंगा। तो बस आपको इसको ड्रैग करना है, देन आपको इसे बस अंदर लेते जाना है। सो नेक्स्ट आप यहाँ पे अपना टाइम एंड डेट भी चेंज कर सकते हो। तो वैसे डेट तो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है जब आप नेट से कनेक्ट करते हो, बट अगर आपको इसका टाइम का फॉर्मेट ये सब चेंज करना है तो आपको बस राइट क्लिक करना है, यहाँ पे एडजस्ट डेट एंड टाइम में जाना है, तो आपको यहाँ पे रीजन में जाना है, चेंज डेट फॉर्मेट्स में जाना है। सो यहाँ जो शॉर्ट टाइम है मैं उसमें यहाँ एएम वाले ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लूंगा, लॉन्ग टाइम में भी मैं एएम को ही सेलेक्ट कर लूंगा। इससे मेरा यहाँ पे जो टाइम है अब ये एएम पीएम में दिखाने लगा इंस्टेड ऑफ 24 आवर का फॉर्मेट। सो नेक्स्ट चीज जो कि सेटअप करना है वो है अपना स्टार्ट मेन्यू। तो स्टार्ट मेन्यू में भी कुछ कुछ ऑप्शंस होता है सेट करने के लिए, तो उसके लिए आप पहले यहाँ पर्सनलाइज में जाओ, देन इस तरह से आपको स्टार्ट में जाना है। फिर यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऑप्शंस है, तो अपने अकॉर्डिंग इस ऑप्शंस को बंद चालू करके देख लो कि आपको किस तरीके से रखना है। एंड यहाँ पे जो आपको ढेर सारा ऑप्शंस देखने को मिल रहा है, ये सब ऑप्शंस आपको रखना कोई कंपलसरी नहीं है, आप सारे ऑप्शन को हटा सकते हो। तो मैं इस ऑफिस को यहाँ से अनपिन करूंगा, मैं इसे भी अनपिन करूंगा।
सो नेक्स्ट मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बता देता हूँ। तो ये जो आपका फाइल एक्सप्लोरर है, यूजुअली हम लोग इसको भी क्लिक करके खोलते हैं। तो खोलने के बाद ये बाय डिफॉल्ट आपका क्विक एक्सेस पे खुलता है, तो इसको आप चेंज करके दिस पीसी भी सेट कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले इस एरो को यहाँ पे क्लिक कर लो, देन यहाँ पे व्यू में जाओ, देन यहाँ पे ऑप्शंस में जाओ एंड यहाँ पे ओपन फाइल एक्सप्लोरर 2 का क्विक एक्सेस जो है इसको चेंज करके दिस पीसी में कन्वर्ट कर दो एंड इसके बाद अप्लाई देन ओके। अगर आप अब एक्सप्लोरर खोलोगे तो आपका बाय डिफॉल्ट दिस पीसी में खुलेगा। So now comes a very important thing. जब आप laptop बाई करते हो तो उसमें बहुत सारे बेफालतू का सॉफ्टवेयर आपका अवेलेबल होता है जिसका कोई लॉजिक नहीं बनता है एंड टू बी फ्रैंक रखने का कोई मतलब भी नहीं बनता है, रखना भी नहीं चाहिए। तो आपको जो भी ऐप इंपॉर्टेंट ना लगे आप उसे अनइंस्टॉल कर सकते हो। स्टार्ट में जाते हैं, सेटिंग्स में जाते हैं, देन यहाँ पे आपको ऐप्स में जाना है एंड यहाँ पे आपको टोटल ऐप्स का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इतने सारे ऐप्स हैं जो कि आपके laptop में अवेलेबल है, तो जितना भी काम का ऐप नहीं है उसे अनइंस्टॉल कर दो। तो अगर समझ में आ रहा है कि ये ऐप बकवास है तो वेरी गुड, डायरेक्टली अनइंस्टॉल करो, अदरवाइज खोल खोल के चेक करके अनइंस्टॉल कर देना। मुझे यहाँ पे बुकिंग डॉट कॉम नहीं चाहिए तो मुझे यहाँ से इसे हटाना है, बस इसे क्लिक करो, देन यहाँ पे अनइंस्टॉल का बटन है, इसे अनइंस्टॉल करो। सो, एक और चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपका टास्क मैनेजर के अंदर। तो टास्क मैनेजर खोलने के लिए Taskbar पे राइट क्लिक करो, देन यहाँ पे आपको टास्क मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिलता है। फिर यहाँ पे मोर क्लिक करो तो ये आपका बड़ा हो जाएगा स्क्रीन। देन आपको यहाँ पे प्रोसेस दिखेगा जो कि प्रेजेंटली चल रहा है, परफॉर्मेंस दिखेगा, बट आपको जाना है यहाँ पे स्टार्टअप में। तो स्टार्टअप में आप देख सकते हो बहुत सारे ऐप्स यहाँ पे अवेलेबल हैं एंड सब में आपको इनेबल या डिसेबल मिल रहा है। तो ये स्टार्टअप ऐप्स होता क्या है, सो, जैसे ही आपका laptop शटडाउन के बाद वापस स्टार्ट होगा तो जो भी इनेबल ऐप है ये सारा अपने आप ही ऑन हो जाता है। तो इसे बिल्कुल बंद करके रखो यार, कोई ज़रूरत नहीं है ऑन करने की। मैं मैक्सिमम को बंद करके रखता हूँ। सो, इनमें से जो मेरा ऑन रहेगा वो है विंडोज़ का सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, देन मेरा रियल टेक ऑन रहेगा। सो रेडॉन को भी मैं ऑन छोड़ देता हूँ। मुझे ये वन ड्राइव को मुझे ऑन नहीं रखना है तो इसे मैं डिसेबल कर दूंगा। तो इसे सेलेक्ट करना है, यहाँ पे नीचे में डिसेबल का ऑप्शन है, बट मुझे ये पता नहीं चल रहा है कि M S A S C U I L क्या है, तो इसे चेक करने का भी एक तरीका होता है। सो बस इसे राइट क्लिक करो, देन यहाँ पे ओपन फाइल लोकेशन का एक ऑप्शन आता है, तो इसे क्लिक करने पे वो आपका खुल जाएगा कि कहाँ पर ये फाइल सेव है, तो उससे आपको पता चल सकता है। सो ये मुझे पता नहीं चल रहा है एंड यहाँ पे ओपन फाइल लोकेशन का ऑप्शन भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे सर्च ऑनलाइन कर सकता हूँ कि ये चीज़ क्या है, तो मुझे ऑनलाइन आइडिया मिल जाएगा ये क्या है, तो बंद करना है या नहीं। तो ये एक विंडोज़ डिफेंडर का पार्ट है, तो इसीलिए मैं इसे बंद नहीं करता हूँ, मैं इसे ऑन ही छोड़ देता हूँ। तो इस तरह से आपको अपने सारे स्टार्टअप्स को ऑफ करना है जो भी काम का नहीं है, एंड आप जितना ज़्यादा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते जाओगे ये आपका धीरे धीरे लिस्ट बढ़ता चला जाएगा एंड उसके अकॉर्डिंग आपको डिसेबल इनेबल करना पड़ सकता है। एंड नाउ फाइनली इन सारे चीज को खत्म होने के बाद एक और चीज जो लास्ट में आपको करना है, तो आपका यहाँ पे टेम्प्रोरी फाइल्स एंड बहुत सारा बेमतलब का फाइल्स कंप्यूटर में आ गया होगा इतने देर में, तो मैं उसे एक बार पूरी तरह से क्लीन करके एकदम फ्रेश कर लेना चाहता हूँ। तो उसके लिए आपको जितना भी टेम्प्रोरी फाइल्स है और आपको डिस्क क्लीन अप करना पड़ेगा। सो टेम्प्रोरी फाइल्स को हटाने के लिए यहाँ नीचे सर्च में परसेंट परसेंट के बीच में T E M P type करो। देन यहाँ पे आपको जितना भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसको सारे को सेलेक्ट करो कंट्रोल एस ए प्रेस करके। देन आप सारे को डिलीट कर दो। एंड गाइज इसको डिलीट करने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, तो प्लीज टेंशन में मत जाना, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होता है। एंड यस, यहाँ पे आपने देखा होगा कि सारा फाइल डिलीट हो गया है, बट नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, हमेशा आपका चार पांच फाइल ऐसा रहता है जो कि डिलीट नहीं होता है। तो उसके लिए बिल्कुल नहीं घबराना है, जितना फाइल डिलीट नहीं हो रहा है उसे बस कैंसिल कर देना है, स्किप कर देना है। सो नेक्स्ट चीज जो कि हम लोग करने जा रहे हैं वो है डिस्क क्लीनअप। तो यहाँ नीचे सर्च में टाइप करो डिस्क क्लीनअप। सो यहाँ पे सी ड्राइव को सेलेक्ट किए रहो, देन आपको ओके प्रेस करना है। फिर ये थोड़ा कैलकुलेट करेगा कि आपके कंप्यूटर में कहाँ कहाँ पे कचरा भरा हुआ है, तो वो कैलकुलेट होने के बाद यहाँ पर सारा आ जाएगा। सो इन जनरल अगर मैं बोलूँ तो इसमें प्रेजेंट सारे फाइल्स को आप डिलीट कर सकते हो। सो, पर एक बार चेक कर लो कि इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट फोल्डर तो नहीं है जो कि आप डिलीट कर रहे हो। जैसे कि पहले यहाँ पे एक डाउनलोड्स का भी ऑप्शन आता था, अभी देखो यहाँ पे रिसाइकिल बिन है। तो अगर मैं रिसाइकिल बिन को सेलेक्ट करूँगा तो मेरा रिसाइकिल बिन भी खाली हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पे जितनी भी चीज़ों को सेलेक्ट करना है मैं यहाँ से एक बार में सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो मैं यहाँ पे ओके प्रेस करता हूँ, देन यहाँ पे डिलीट फाइल्स एंड ये क्लीन अप होने लगेगा। सो, ये तो एक नॉर्मल प्रोसेस था, बट इसके बाद एक और चीज़ है जो कि आपको करना है सेम डिस्क क्लीन अप में ही। तो नॉर्मली आपका डिस्क क्लीन अप से आपका जो सिस्टम फाइल्स है वो डिलीट नहीं होता है। तो सिस्टम फाइल्स को डिलीट करने के लिए नीचे यहाँ पे आपको क्लीन अप सिस्टम फाइल्स का ऑप्शन मिलता है, तो इसे सेलेक्ट करो, फिर से ओके करो। सो अब यहाँ पे आपका सिस्टम फाइल्स में जितनी भी चीज़ें वो सारी चीज़ें यहाँ पे रहेंगी। जैसे कि अगर आपने अपने विंडोज़ को अपडेट किया है तो जो पुराने अपडेट्स हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे रहेंगे। सो नॉर्मली पिछला वाला मेथड करने की आपको ज़रूरत नहीं थी, आप डायरेक्टली सिस्टम फाइल्स पे अभी अगर जाओगे तो पिछले में जितने सारा चीज़ डिलीट हुआ था वो भी आपका इसमें भी डिलीट हो जाएगा। तो फर्स्ट वाला जो है वो जनरल यूज़ के लिए है, बट ये आपका एक्सटेंसिव डिस्क क्लीन करने के लिए। तो इसमें आपको जितना भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है आप सबको सेलेक्ट कर लो, चेक कर लो कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फाइल तो नहीं है जो कि डिलीट होने वाला है। एंड वैसे मैं डिस्क क्लीनअप पे एक मैं सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ डिटेल में, तो उसको चेक कर लेना यार बाद में। सो दैट्स वाई सब्सक्राइब जरूर कर दो यार। तो बस इसे सबको सेलेक्ट करना है, फिर ओके करना है, फिर डिलीट फाइल्स क्लिक करना है एंड ये पूरा क्लीन हो जाएगा। एंड फाइनली सब कुछ होने के बाद laptop को एक बार रीस्टार्ट करना मत भूलना, बिकॉज रीस्टार्ट करने से आपने जितना भी कचरा मचाया है वो सारा वापस से फ्रेश हो जाएगा। सो रीस्टार्ट करने से ही कंप्यूटर वापस स्टार्ट होता है, शट डाउन करने से नहीं होता है। So that's it guys. So इतना डिटेल वीडियो मुझे यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिला था सेटअप से related. So I hope you like this video. So please don't forget to hit the like button and subscribe to this channel also. So see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।